अस् discipleship रेकुम एल्म कि शमा में आज हम आप को लेकर आए हैं बोल्टन मार्किट कराची जिसे इंक्रोच्मेंट को हटा दिया गया है यह देखए आपके सामने बोल्टन मार्किट कराची के मनाधिर हैं जो बहुत ही बड़ी मार्किट है इसमें बहुत सारी किस्मों की चीज होती हैं खिलोंने प्लास्टिक का सामान क्रोकरी और यह तक्रीबन सारी इंक्रोच्मेंट को खतम कर दिया गया है कि बहुत ही वसी पेमाने पर यहां पर मार्किट है कुछ लोगों अपने तोर पर खुद ही छज्जे वगरा तोर रहे हैं और कुछ कुछ लोगों को हैवी मशीनरी ने उनके इंक्रोच्मेंट को हटा दिया है फुट पातों को भी तोड़ा गया है और बहुत कुछादा लग रही है इस वक्त बोल्टन मार्किट और सारे दुकानदारी खट्टेओं के बैठे वे हैं कि काम हो रहा है यह सब आप देखें यह मनाजिर हैं पूरे बोल्टन मार्किट कराची के मेमन मस्जिद का मिनारा था यह जो आपने देखा प्लास्टिक मार्किट है बहुत बड़ी है यह फुट पाथ हैं जो के सारे तोड़ दिये गए हैं बैनर्स लगाए गए हैं लोगों ने अब अपने दुकानों के नाम के बैनर्स लगाए गए हैं यह पूरा मलबा भी पड़ा हुआ है अब आइस्ता आइस्ता इसे उठाने का काम भी शुरू होगा कुछ चैनल्स भी हैं जो कि यह बना रहे हैं इस वक्त सारी फुटेज और वीडियो बगएरा ले रहे हैं चैनल वाले भी आए हैं वे दुकानदार अपना सामान हटाने में मसरूफ है मार के पूरी तरह से बंद है लोगों का जम्म गफीर यहां पर मौझूद है जो के कुछ लोग देखने वाले हैं और कुछ लोग दुकानदार हैं इस वक्त जो है वो खास तोर पे कबारियों की चांदी वीवी है जो के टीन के पत्रे वगएरा उठा कर ले जाते हैं इस व जो गेट जाली वाले होते हैं उनकी भी चांदी वीवी है क्योंकि वो पत्रे वगएरा हटाते हैं और इस तरह मजदूरों को भी बहुत ही अच्छा सा रोजगार मिलावाई यह देखें मजदूर जो है वो दुकानदार अपने अपने बल पे खुद ही जो काम करवा रहे ह तो मजदूरों का भी रोजगार खुल गिया है इस तरह से कुछ लोगों का रोजगार चला गिया है तो कुछ लोगों का रोजगार खुल गिया है इस सब अल्ला के काम है यह देखें यह बिल्डिंग को भी थोड़ा सा किया गिया है डैमिश थोड़ा किया है जो बाहर नि मशीनरी हैवी आई भी है जगा जगा पर और काम में मसरूफ है लोग परेशान भी है सोच में भी है किया किया जए और आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताईएगा लाइक कीजिए शेर कीजिए ताके तमाम लोगों को पुरी दुनिया में ये पता चल किया अल्लानी के बान